चट पूजा में महज 22 दिन बचे हैं ऐसे में बिहार में साप सफाई पर विसेस ध्यान दिया जा रहा है इसको लेकर बिहार के उपमुख मंत्री तेजश्वी आदो भी लगतार एक्षन में दिख रहे हैं गुरुवार को उन्होंने नगर विकास एवं अवास विभा की सब्सक्राइब की तेजश्वी आदो ने बैठक की कुछ तस्वीर भी शेयर की जो तस्वीर आप अपने स्क्रीन पर देख पाड़े होंगे तेजश्वी आदो ने अपने ट्वीटर हैंडल के माध्यम से का कि आज नगर विकास एवं अवास विभा की समिछात्मक बैठक म पूजा छट पूजा के महापर्व के दरान सहरों में साप सफाई एवं सरद्रिकरन पर विशेश ध्यान देने का निर्देश दिया है पत्ना मेट्रों के निर्मान संबंधित भी उद्दम जानकारी प्राप्त की ललित भवन से लेकर डाग मंगलाच और आहत तक मार्ग को मौडल सरक के रूप में विक्सित किया जाएगा अत्याधूनिक सुधाओं से सुसजित इस सरक पर लैड़ स्केपिंग, लाइटेन, साइनेज, बोर्ड, सरक, किनाड़े, सुंदर, पौधे, हरियाली, स्टिबिंग, पार्किंग, प्रॉपर जो है वो वेवस्था की जाए आपको ताजे की गुरुवार को तेश्वी आदो ने प्रेटन विभाग का क्यारभाल समारा इसके साथ उन्होंने नगर विकास और अवास विभाग की सभी सात्मक बैठक बिलाई, बैठक में अधिकाडियों को कई दिशा निर्देश भी दिये हैं, तो तेश्वी आदो उपमुक मंत्री बने, उनके पास कई मंत्राले भी हैं, स्वास्त विभाग हो, प्रेटन हो, नगर विकास अवास हो, इन तमाम चीजों को लेकर वो, एक्षन में दिख रहे हैं, सबसे बड़ी बात है कि तेश्वी आदो का एक पहल, जो देश भर में चर्चा कभी से बना, कि अचानक वो देरात PMCS में छापे मारी के लिए पहुं जाते हैं, जहां पे हर कंप जैसी इस्तिती देखने को मिलती है, डॉक्टर से सोय रहते हैं, इन तमाम चीजों को देखते हुए तेश्वी आदो ने, खड़ी खोटी खूब सुनाई, और कहा कि अगली बार से अगर आप लोग की गलती पकड़ी आती है, तो फिर बक्सा नहीं जाएगा, तेश्वी आदो के एक्षन के बास, डॉक्टरों में एक खौफ है, गलत ना करने की, कि अगर कुछ गलत करेंगे, तो फिर उपमुख मंतरी, और सुबे के स्वास्त मंतरी जो है, अगर छापा मार दे रहे हैं, पैनी नजर हैं उनकी, और इस वीच उन्होंने जो नगर विकास अवास का जो बैठक बलाई थी, उसमें तमाम अधिकारियों को दिशा निर्देश दिया, कि छट पूजा को लेकर विशेश तयारी में जुट जाए, किस भी हाल में, विशेश मॉडल के तौर पर पटना की सरक जो है, वो देखने मिलने चाहिए